आज हम जिस company को analyze करने वाले हैं वो industrial sector की company है और एक small gap company है company का नाम है study industries limited इसके karan stock का price 43 पैसे है पिछले एक हफ़ते में इस company ने minus 4.44% का पिछले एक मैने में इस company ने minus 18.87% का पिछले एक साल में इस company ने 7.50% का पिछले पास सालों में इस company ने 34.37% का और अब तक इस company ने minus 99.07% का return दिया है company का market cap 6.50 करोड का है PE ratio minus 0.71% का है ROCE minus 7.06% का है ROE 0% का है और company पर minus 176 करोड का debt है company का revenue 2016 में था 429.01 करोड का जो की कम अगर दोज़ा चोईस में हो गया 39 lakh का अगर इस company के overall revenue को देखें तो हर साल company का revenue गिरते जा रहा है company के net income 2016 में थी minus 11.75 करोड की चो की कम अगर दोज़ा चोईस में हो गया minus 9.18 करोड की अगर इस company की overall net income को देखें तो 2022 को छोड़कर हर साल इस company को loss ही हुआ company की sale दोज़ा 16 में थी 423.50 करोड की चो की कम अगर दोज़ा चोईस में हो गया 34 lakh की company के promoters के पास company का 12.09 परसेंट शेयर है mutual fund, domestic institution और foreign institution में company का एक भी शेयर नहीं है और retail investors के पास company के 87.91 परसेंट शेयर है और अगर आपने अप तक अपना डीमेट अकाउंट ओपन नहीं किया तो description में आपको link मिलेंगे वहाँ से आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे like करें दोस्तों के लिए शेयर करें और एसे वीडियो सकने चानल को सब्सक्राइब करें